नमस्कार, Glibs डॉट इन में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आनंद। हिमाचल में डेढ़ महीने बाद मंगलवार को बारिश हुई। शिमला व सिरमौर में सीजन का पहला स्नोफॉल हुआ। मौसम में आए बदलाव से मैदानी इलाकों में फिर एक बार सर्दी बढ़ने के आसार हैं। उत्तराखंड के देहरादून में गढ़वाल इलाके के घनौल्टी में भी बर्फबारी हुई है। दिन भर छाए बादलों के बाद में शिमला के ऊपरी भाग में बर्फबारी शुरू हुई। इसके बाद शिमला शहर और आसपास के इलाकों में भी बर्फबारी शुरू हुई, जो देर रात तक जारी थी। इस सीजन में 40 दिन से बर्फ नहीं गिरी थी, जिससे सूखे की स्थितियां बन गई थी। सीएम जयराम ठाकुर ने मंगलवार को सूखे से निपटने के लिए मीटिंग भी बुलाई थी, लेकिन अब राहत की उम्मीद है। वेदर डिपार्टमेंट के मुताबिक चूड़धार और नारकंडा में 4 इंच बर्फ गिरी। प्रदेश के दूर दराज के और ऊंचाई वाले इलाकों को छोड़कर शिमला, सिरमौर और मंडी जिले की पहाड़ियों पर भी स्नोफॉल हुआ है। लाहौल स्पीति में जोरदार बर्फबारी हुई है और 4 इंच बर्फ गिरी है। ताजा बर्फबारी से ऊपरी शिमला जाने वाले एक रूट बंद हो गए हैं। उन्हें खुलने में तीन से चार दिन लग सकते हैं। शिमला आने वाली सड़क शोघी से आगे बंद कर दी गई है। इससे रोजमर्रा की जरूरतों के सामान की सप्लाई पर असर पड़ सकता है। उधर उत्तराखंड में देर रात मुंशियारी, पिथौरागढ़ और चौड़ी गढ़वाल के घनौल्टी में भी बर्फबारी हुई है।
For more information, log on to www.glibs.in.